भगवान शिव को बेलपत्र चढ़ाया जाता है क्योंकि यह एक पवित्र पौधा माना जाता है। बेलपत्र को शिव का प्रतीक माना जाता है और इसे शिवलिंग पर चढ़ाया जाता है। बेलपत्र को चढ़ाने से भगवान शिव प्रसन्न होते हैं और भक्तों की मनोकामनाएं पूरी होती हैं। बेलपत्र को चढ़ाने के पीछे कई मान्यताएं हैं। एक मान्यता यह है कि बेलपत्र भगवान शिव के त्रिशूल का प्रतीक है। तीन पत्ते त्रिशूल के तीन धारों को दर्शाते हैं। दूसरी मान्यता यह है कि बेलपत्र भगवान शिव के गले में पड़े नाग का प्रतीक है। बेलपत्र की पत्तियां नाग के फन को दर्शाती हैं। बेलपत्र को चढ़ाने से भगवान शिव प्रसन्न होते हैं और भक्तों की मनोकामनाएं पूरी होती हैं। बेलपत्र को चढ़ाने से भक्तों को शांति और समृद्धि प्राप्त होती है। बेलपत्र को चढ़ाने से भक्तों के पाप भी दूर होते हैं। बेलपत्र को चढ़ाने के कुछ नियम हैं। बेलपत्र को हमेशा साफ और धुला हुआ चढ़ाना चाहिए। बेलपत्र को चढ़ाने से पहले उसे धूप दिखाना चाहिए। बेलपत्र को चढ़ाने के बाद उसे शिवलिंग पर रखना चाहिए। बेलपत्र को चढ़ाने के बाद उसे प्रसाद के रूप में बांटना चाहिए। बेलपत्र एक पवित्र पौधा है और इसे भगवान शिव को चढ़ाना एक धार्मिक अनुष्ठान है। बेलपत्र को चढ़ाने से भक्तों को शांति, समृद्धि और मोक्ष प्राप्त होता है।